हेलो एवरीवन तो हम peak inverse voltage निकालेंगे full wave rectifier के लिए। तो full wave rectifier के लिए हमारे पास पीक वोल्ट इनवर्स जो वोल्टेज है पी आई वी हमारे हमको मिलती है टू ई एम ठीक है? और हाफ़ वेव rectifier के लिए हमें पी आई वी कितना मिलता था? ई एम ठीक है? ये सारी चीज़ मैं वहाँ समझा चुकी थी कि peak inverse voltage क्या होती है। एक बार दोबारा देख लो इसमें कि peak inverse voltage हम किसको बोलते हैं और इसमें हमें टू ई एम कैसे मिलता है। जबकि हाफ़ वेव rectifier में तो हमें ई एम मिलता था और जो full wave rectifier में पी आई वी की वैल्यू टू ई एम मिलती है, ठीक है? तो जो peak inverse voltage है वो मैक्सिमम वोल्टेज है जब डायोड पर, जब डायोड कंडक्टिंग स्टेट में नहीं हो। दोबारा सुन लो, peak inverse voltage वो हाईएस्ट वोल्टेज है जब डायोड कंडक्टिंग स्टेट विद्युत चालन की अवस्था में नहीं हो। उस कंडीशन में जो वोल्टेज कहलाएगी वो peak inverse voltage कहलाती है। आया समझ में? अब बात यह है कि हमें full wave rectifier में टू ई एम कैसे मिलती है। अब ध्यान रखना, full wave rectifier की प्रोसेस याद करो कि full wave rectifier में एक डायोड था वो कंडक्टिंग स्टेट में होता था, जो दूसरा जो डायोड था तो एक डायोड के सिरे पर हमें अधिकतम वोल्टेज कितनी मिल सकती थी? ई एम। और दूसरा उस कंडीशन में अनकन चालन की अवस्था में नहीं होता था, ठीक है। इसी प्रकार जब वो दूसरे चक्कर में जाता था तो उस पर वोल्टेज माइनस ई एम उपस्थित होती थी। एक चक्कर में ई एम, दूसरे में माइनस ई एम। तो टोटल जो वोल्टेज हमें मिलती थी पूरे जो चक्कर में हमें जो पूर्ण तरंग दिष्टकारी में full wave rectifier में जो टोटल मिलती थी वो दोनों चक्रों में टू ई एम मिलती थी। तो for full wave rectifier P I V equal to two E M. Clear है? ठीक है, इसमें कोई समझने की कोई बात नहीं थी। और जो नेक्स्ट हमारा है वो हम करेंगे frequency component of output voltage and current, ठीक है। तो ये चीज भी हम हाफ वेव rectifier में निकाल चुके, ठीक है। अब कोई जो फूरियर हमने जो श्रेणी लगाई थी, फूरियर सीरीज का जो यूज किया था, वहाँ अच्छे से एक्सप्लेन किया था किस प्रकार हमने ये फूरियर सीरीज लगाई और किस प्रकार उसको खोला, किस प्रकार उसमें उनका एडिशन किया I one और आई टू का, ठीक है। तो ये सब हम वहाँ बात कर चुके थे। अब मैं डायरेक्ट जो फूरियर सीरीज है वो यूज करूँगी। तो इसके लिए हमने सबसे पहले हमारी जो रेंज थी जीरो से टी बाई टू और सेकंड क्या थी टी बाई टू से टी तक, ठीक है। तो हमें इस समय और इस समय जो करंट मिलती थी वो क्या थी, ये क्या थी? I m sine omega t और इसमें I m sine omega t ठीक है? तो ये करंट की वैल्यू हमें मिलती थी। अब हम फूरियर सीरीज़ का यूज़ करते हैं। फूरियर सीरीज़ क्या थी? उसके लिए I one निकालेंगे और आई टू तो फूरियर सीरीज़ से I one क्या है हमारे पास? I am मैं पहले बता चुकी हाफ़ वेव rectifier में मैंने एक्सप्लेन करके समझाया था, मैं डायरेक्ट यूज़ कर रही हूँ, ठीक है? I by pi plus one by two sine omega t minus two by three pi cos two omega t minus two by five pi cos four omega t ठीक है? और ये बहुत सारी टर्म्स ऐसे बढ़ती चली जाएँगी। और जो आई टू क्या मिलेगी फिर हमें? I m one by pi plus pi का अंतराल है तो sine omega t plus pi minus two by three pi cos two omega t plus pi. इससे आगे वाली term minus two by three pi cos four omega t plus pi. ये टू बाई फाइव है, ठीक है? ये फिफ्टीन है भाई, ध्यान रखना फिफ्टीन, ठीक है? तो अब टोटल जो करंट होगी आई, इसको हम खोल के लिख सकते हैं, पाई से बाहर लिख सकते हैं। मतलब जो sine omega t plus pi क्या होता है, माइनस साइन ओमेगा टी, ठीक है? तो आई टू को हम अगर चेंज करके लिखें तो I m one by pi minus one by two sine omega t. इसको करें, cos omega t plus pi क्या होता है, कोस ओमेगा टी होता है, तो यहाँ से two by three pi cos two omega t, ठीक है? और ये वाला कोस में चेंज करेंगे तो वो भी सेम होएगा, minus two by fifteen cos four omega t, आगे ऐसी टर्म्स रहेंगी, ठीक है? अब जो I current होती है, I equal to I one plus I two, ठीक है? अब इन दोनों का एडिशन करेंगे, ध्यान रखना I one और आई टू को जोड़ेंगे तो I equal to क्या होगी, I one क्या थी हमारे पास, I m one by pi plus one by two sine omega t minus two by three pi cos two omega t minus two by fifteen cos two omega t, ठीक है? और आई टू क्या थी हमारे पास, plus I two I m I two ये रही one by pi minus one by two sine omega t minus two by three pi cos two omega t minus two by fifteen cos four omega t.
ठीक है, ये फोर ओमेगा टी था इसका भी। अब इसका जैसे एडिशन करेंगे तो हमारे पास कुछ टर्म्स कैंसिल हो जाएँगी और जो टोटल टर्म्स बचेंगी वो क्या आएँगी? I equal to I M one by pi और वन बाई पाई का ऐड हो जाएगा तो ये हो जाएगी टू बाई पाई, ठीक है, माइनस ये कैंसिल आउट हो जाएगी और ये नेगेटिव नेगेटिव ये बचेगी फोर बाई थ्री पाई और कोस टू ओमेगा टी, ठीक है, और ये टर्म्स भी ऐड हो जाएँगी तो minus four by fifteen cos four omega T. Add तो समझ में आ गया, ठीक है, और आगे की टर्म्स ऐसे आएँगी। तो हमारे पास आई क्या मिल गया, I M two by pi minus four by three, four by three pi cos two omega T minus four by fifteen cos four omega T. यहाँ से अगर हम I D C देखें तो I D C क्या मिलता है, फर्स्ट टर्म्स, तो I D C क्या है, two I M by pi, ठीक है। तो ये इसके फ्रीक्वेंसी के घटक है। जो प्रथम के लिए हमें मिलती है वो हमें एवरेज वोल्टेज मिलती है I D C, जो उसके इक्वल मिल रही है जो हमने फर्स्ट में निकाला। तो इसका मतलब है कि हमारी ये जो हमने फ्रीक्वेंसी जो रेंज निकाली, ये रेंज निकाली है जो जिस प्रकार इसके कंपोनेंट फॉर्म निकाले हैं cos two omega T four omega T, ये हमारी सही है, ठीक है। तो ये हमारा इसी के साथ ये खत्म होता है टॉपिक full wave rectifier. और इसके बाद हम कल जो हाफ वेव rectifier और full wave rectifier में अंतर देखेंगे, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है सबको? तो कल हम करते हैं नेक्स्ट। अंतर तो वैसे हम कंपैरिजन करते चले आ रहे थे साथ साथ, लेकिन फिर भी कल अलग से थोड़ा सा देख लेंगे कि जिससे सारी बात क्लियर हो जाएँगी तुमको। ओके, कल मिलते हैं।